जय हिंद दोस्तों, स्वागत करते हैं आपका हमारे इस नए वीडियो में। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं chandigarh jbt यानी कि जूनियर बेसिक टीचर्स 2024 के online form fill up process के बारे में। दोस्तों मोबाइल से फॉर्म को कैसे फिल करना है आपको step by step live form fill करके दिखाएंगे ताकि आपसे फॉर्म भरने में कोई भी गलती ना हो। उसके बाद दोस्तों कुछ जरूरी बिंदु पर ध्यान देंगे, जैसे कि इसके नोटिफिकेशन पे, तो मैं इसका नोटिफिकेशन डाउनलोड करके रखा हूँ, आपको दिखा देता हूँ, कुछ थोड़ा सा शॉर्ट में बता देता हूँ, उसके बाद जो है आपको मैं फॉर्म फिल करके दिखाऊंगा। तो दोस्तों ये है इसका नोटिफिकेशन, आप इसको इसके ऑफिशियल वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं। अब इम्पोर्टेंट डेट में दोस्तों यहाँ देखेंगे जो फॉर्म फिलअप की डेट है 24 जनवरी 2024 से स्टार्ट हो गई है। उसके बाद जो इसकी लास्ट डेट है वो है 19 फरवरी 2024 शाम के 5 बजे तक इस फॉर्म को आप भर सकते हैं। और दोस्तों इसकी जो लास्ट डेट है फ़ीस जमा करने की, तो 22 फरवरी 2024 तक आप फ़ीस जो है भर सकते हैं दोपहर के 2 बजे तक, ठीक है। अब दोस्तों स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ देखेंगे जेबीटी प्राइमरी टीचर दिया हुआ है नेम ऑफ the post में। जनरल का 179 है, ओबीसी का 94 है, एससी का 84 है, ईडब्ल्यूएस का 39 है। टोटल मिला के आपका 396 पोस्ट यहाँ पे दिखाया गया है। तो आप अपने कैटेगरी वाइज यहाँ पे सीटों को भी देख सकते हैं। अब दोस्तों देखेंगे यहाँ पे दिया गया है जैसे कि instructions regarding reservation of SC OBC category issue by the government of India, यानी कि आपके पास जो इसका सर्टिफिकेट होगा एससी और ओबीसी का गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का होना चाहिए। देखेंगे पे मैट्रिक्स दिया गया है, यानी कि जो आपकी सैलरी है यहाँ पे शो कर रहा है, आप इसको पढ़ सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखेंगे जो यहाँ दोस्तों अगर फ़ीस की बात की जाए तो यहाँ पे देखेंगे एक हज़ार रुपये फ़ीस है और पाँच सौ रुपये जो है एससी कैंडिडेट का फ़ीस निर्धारित किया गया है। स्क्रॉल करके दोस्तों आगे बढ़ते हैं। अब दोस्तों स्क्रॉल करके आगे बढ़ेंगे तो देखिए यहाँ पे दिया गया है essential qualification for the post of JBT, यानी कि आपके पास क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए। तो सबसे पहले दिया हुआ है ग्रेजुएट और या रिक्वायरमेंट फ्रॉम रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी, यानी कि आपके पास ग्रेजुएशन की डिग्री होनी चाहिए, साथ में आपका diploma in elementary education D El Ed भी आपका होना चाहिए, 2 year duration by N C T E. उसके बाद देखेंगे यहाँ दिया हुआ है pass in central test eligibility test, यानी कि सी टेट भी आपका जो है पास होना चाहिए, तो आप इसके लिए एलिजिबल होंगे, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे दिया गया है certificate of the ICT skill course, यानी कि सीसीसी की सर्टिफिकेट अगर आपके पास है, अस्सी हावर्स का जो कोर्स है आप किए हुए हैं तो आप एलिजिबल रहेंगे। अब दोस्तों स्क्रॉल करके आगे बढ़ते हैं।
तो यहाँ देखेंगे आपका सिलेबस वगैरह शो करेगा, क्वेश्चन कौन कौन से आएंगे, किससे रिलेटेड रहेंगे, ये सब शो करेगा। इसको आप पढ़ लीजिएगा। दोस्तों फॉर्म फिलअप से पहले एक बार अच्छे से इसके नोटिफिकेशन को पढ़ लीजिएगा, उसके बाद ही फॉर्म को फिल करिएगा। यहाँ देखेंगे एज लिमिट भी दिया गया है, इक्कीस से लेके सैंतीस वर्ष आपकी आयु होनी चाहिए, ठीक है। तो आप अच्छे से एक बार इसको पढ़ लीजिएगा, क्योंकि मैं पूरा पढ़ूंगा तो वीडियो काफ़ी लंबा जा सकता है। तो दोस्तों आप पढ़ लीजिएगा, उसके बाद ही फॉर्म को फिल करिएगा। तो चलते हैं दोस्तों आपको फॉर्म फिलअप प्रोसेस पे लेके। चैनल पर नए होंगे तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि मेरा काम सिर्फ वीडियो बनाना नहीं होता है। मैं आपके कमेंट का तब तक रिप्लाई देता हूं जब तक कि आपकी समस्याओं का समाधान ना हो जाए। तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। अब दोस्तों फॉर्म फिलअप के लिए आप आ जाएंगे यहाँ पे ऑफिशियल पोर्टल पे। यहाँ पे directorate of school education Chandigarh administration, यहाँ पे आ जाएंगे इसके वेबसाइट पे। यहाँ से स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे देखेंगे दिया गया है सब इन्फॉर्मेशन, इसको आप पढ़ सकते हैं। स्क्रॉल करके नीचे बढ़ेंगे। नीचे बढ़ने के बाद दोस्तों यहाँ देखेंगे दिया गया है register registration for the junior basic teacher JBTs। तो यहाँ पे जो है सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। तो यहाँ सिंपल आप क्लिक करेंगे, पेज इस प्रकार से लोडिंग लेगा। अब देखेंगे यहाँ पे आपको रजिस्ट्रेशन करना है तो फॉर्म जो है कुछ इस प्रकार से शो करेगा। यहाँ पे अप्लीकेंट ऑफ the post पे क्लिक करेंगे, सेलेक्ट पे यहाँ पे जेबीटी प्राइमरी टीचर को सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए इंटर फुल नेम दिया हुआ है, तो इंटर फुल नेम में आप अपना पूरा नाम डालिएगा, जो भी आपका पूरा नाम है इस प्रकार से लिख दीजिएगा, M A N I S, जैसे मैं अपना नाम लिख के दिखा रहा हूँ यहाँ पे, ठीक है। तो इस प्रकार से अपना नाम आप लिख दीजिएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ से जो है डेट ऑफ बर्थ का ऑप्शन मिलेगा, डेट ऑफ बर्थ को आप यहाँ पे लिख सकते हैं, कैलेंडर के माध्यम से चूज़ कर सकते हैं, ठीक। उसके बाद देखिए यहाँ पे इंटर ईमेल आईडी का ऑप्शन है, तो यहाँ पे ईमेल आईडी को फिल करेंगे। उसके बाद देखिए ईमेल आईडी को फिल करने के बाद सेंड ईमेल ओटीपी पे क्लिक करेंगे तो आपके मेल पे एक ओटीपी जाएगा। ओटीपी को देखिए यहाँ फिल करना है इंटर ओटीपी में। इसको फिल करने के बाद वेरीफाई ईमेल ओटीपी पे क्लिक कर लेंगे, ठीक है। आपका ईमेल जो है वेरीफाई हो जाएगा। उसके बाद देखेंगे इंटर मोबाइल नंबर, तो यहाँ पे मोबाइल नंबर को एंटर करेंगे। मोबाइल नंबर एंटर करने के बाद फिर एक ओटीपी आएगा मोबाइल पे भी, तो यहाँ पे जो है ओटीपी को फिल करके यहाँ पे वेरीफाई मोबाइल ओटीपी पे क्लिक कर देंगे तो वेरीफाई हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आधार कार्ड नंबर दिया हुआ है, तो आधार कार्ड नंबर को यहाँ पे फिल करेंगे और रजिस्टर्ड के ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। यहाँ दोस्तों अपने मैं हर चीज़ फिल कर लिया हूँ। उसके बाद देखेंगे यहाँ रजिस्टर्ड के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। आपको स्टेप बाय स्टेप लाइव हम करके दिखाएंगे, यहाँ पे कुछ भी छिपाएंगे नहीं। अब देखेंगे यहाँ पे दिया, यहाँ देखेंगे एप्लीकेशन नंबर मिल चुका है। अब यहाँ पे देखेंगे प्रोसीड का ऑप्शन है, येलो कलर में लिखा है, तो यहाँ पे प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। आगे बढ़ेंगे दोस्तों। अब देखिए आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस दिखेगा।
उसके बाद जो है कि आपको यहाँ पे लॉगिन करना पड़ेगा लगता है। हाँ, प्रोसीड टू ऑनलाइन, यहाँ से स्क्रॉल करके आगे बढ़ेंगे तो देखिए यहाँ दिया हुआ है प्रोसीड टू ऑनलाइन एप्लीकेशन, तो अब सिंपल इस पर आपको क्लिक करना है। दोस्तों मैं लाइव फॉर्म करके दिखा रहा हूँ इसीलिए जो है अब देखेंगे यहाँ आपका नाम शो करेगा, यहाँ पे आपका पोस्ट अप्लाइड शो करेगा। तो यहाँ से आप देखेंगे जेंडर का ऑप्शन मिल जाएगा, यहाँ से आप मेल हैं, फीमेल हैं या अदर्स हैं तो अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे। अब फादर्स नेम का यहाँ ऑप्शन है तो पिताजी का यहाँ पे नाम को फिल करेंगे। उसके बाद देखेंगे यहाँ मदर्स नेम का ऑप्शन है तो माताजी का नाम यहाँ पे फिल कर देंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे मैरिटल स्टेटस ऑफ अप्लीकेंट पे क्लिक करेंगे तो आप सिंगल हैं या मैरिड हैं या विडो हैं या डाइवोर्सेस हैं, जो होंगे अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे आप चूज़ कर लीजिएगा। यहाँ से आपका डेट ऑफ बर्थ वगैरह, mobile number, email ID show करेगा। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ेंगे दोस्तों यहाँ पे देखेंगे नेशनलिटी आपका पहले से ही दिखेगा। यहाँ से देखेंगे कैटेगरी का ऑप्शन है तो आप यहाँ पे जनरल हैं या शेड्यूल कास्ट हैं, अदर बैकवर्ड क्लासेस हैं, इकोनॉमिकल वीकर हैं, तो आप इनमें से जो होंगे उसको सेलेक्ट कर लेंगे। ठीक है, जैसे मान लीजिए यहाँ पे जनरल आप सेलेक्ट करते हैं, यदि मान लीजिए मैं आपको S C S T select करके दिखाता हूँ, मान लीजिए एस सी या O B C, S C select करने पे भी यहाँ पे कोई ऑप्शन नहीं आ रहा है कि उसका सर्टिफिकेट नंबर देना हो, तो ठीक है, तो यहाँ पे अपने अकॉर्डिंग आप चूज़ कर लेंगे, जनरल, ओ बी सी या एस सी एस टी जो भी होंगे उसको चूज़ कर लीजिएगा। ठीक है, अब देखिए एक चीज़ और दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा, जैसे देखेंगे यहाँ कैटेगरी दिया हुआ है, तो आप यदि मान लीजिए जैसे ओबीसी को आप चूज़ करते हैं तो आप देखेंगे यहाँ पे P I C H A के Chandigarh O B C list दिया गया है, तो यहाँ पे इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करेंगे तो देखिए आपका जो है कि जो जाति है ओबीसी जाति है, सेंट्रल गवर्नमेंट के यहाँ पे लिस्ट में दिख रहा है कि नहीं, तो ठीक है, इस प्रकार जैसे हेरिया हो गया, हेरी हो गया, नायक हो गया, थोरी हो गया, तो ये देखिए यहाँ पे जाति दिया गया है, जो कि अगर इस लिस्ट में आपका शो करता है तभी आप ओबीसी में फॉर्म को भर पाएंगे। ठीक है, अन्यथा आप नहीं भर पाएंगे, तो आप जनरल में यहाँ पे फॉर्म को भरेंगे। ठीक है, यहाँ पे दिया हुआ है whether belongs to P W D category, तो क्लिक करेंगे। यदि आप दिव्यांग कैंडिडेट हैं तो यस नो में यहाँ पे जवाब देंगे। ठीक है, अब देखिए आगे बढ़ेंगे, यहाँ पे दिया है are you ex service man, ex service man आप होंगे तो यहाँ पे यस नो में जवाब देंगे। Do you possess essential qualification, तो यहाँ पे यस कर देंगे। ठीक है, अब उसके बाद दोस्तों यहाँ पे स्क्रॉल करेंगे, दिया है whether working on contract guest teacher in government school under the Chandigarh administration as per detail in advertisement. तो यानी कि आप मान लीजिए कहीं जॉब कर रहे हैं कॉन्ट्रैक्ट के बेसिस पे या गेस्ट टीचर के रूप में चंडीगढ़ एडमिनिस्ट्रेशन में, तो यहाँ पे यस नो में अपने अकॉर्डिंग जवाब देंगे। अब देखिए दिया हुआ है वेदर वर्किंग एज समग्र शिक्षा, Samagra Shiksha teacher in government school under Chandigarh administration as per detail in advertisement, तो यहाँ पे अपने अकॉर्डिंग यस नो में आप जवाब देंगे। ठीक है, अब बढ़ेंगे आगे, whether have certificate of ICT skill course, तो यहाँ पे है तो यहाँ पे यस करिएगा, नहीं तो नो करिएगा। यदि मान लीजिए आप नो करते हैं तो क्या होता है, नो करने पे तो ऐसा कुछ भी नहीं आ रहा है। तो अगर आपके पास होगा आईसीटी स्किल कोर्स कंप्यूटर का तो यहाँ पे यस में जवाब देंगे। उसके बाद देखिए दिया हुआ है select option of the medium of examination question paper, तो सिलेक्ट करेंगे एग्ज़ाम आप किस में देंगे, इंग्लिश एंड पंजाबी या इंग्लिश एंड हिंदी में, तो अपने अकॉर्डिंग चूज़ कर लीजिएगा। अब पूछेगा are you a departmental candidate, आप भी विभागीय आदमी होंगे तो यस नो में जवाब देंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ proceed next to address detail के ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। ठीक है दोस्तों, तो मैं अपना जो है कि सब फिल कर चुका हूँ। अब देखेंगे यहाँ पे proceed next to address details के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब जैसे क्लिक करेंगे आपके सामने देखिए यहाँ पे कॉरस्पॉन्डेंस एड्रेस का ऑप्शन आ जाएगा। तो यहाँ पे एड्रेस में आपका जो भी पूरा पता है पूरा पता अपना लिख दीजिएगा, विलेज जो भी आपका होगा, ठीक है, विलेज अपना पोस्ट जो है आपका होगा उसको यहाँ पे लिख दीजिएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ देखेंगे स्टेट का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पे स्टेट आप किस स्टेट से बिलोंग करते हैं अपने स्टेट को आप चूज़ कर लेंगे। अब दोस्तों स्टेट चूज़ करने के बाद यहाँ डिस्ट्रिक्ट का ऑप्शन मिलेगा। डिस्ट्रिक्ट के ऑप्शन पे यहाँ पे क्लिक करके आप जिस भी ज़िले के निवासी होंगे अपने ज़िले को यहाँ पे सिलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पे पिन कोड का ऑप्शन मिलेगा, जो भी आपका पिन कोड होगा आपके क्षेत्र का उस पिन कोड को यहाँ पे एंटर कर देंगे। ठीक है, पिन कोड को एंटर करने के बाद दोस्तों यहाँ देखेंगे चेक बॉक्स मिलेगा, चेक बॉक्स पे टिक करेंगे तो ऊपर जितना भी पता आप भरे हैं इसमें ऑटोमेटिक शो हो जाएगा, ठीक है, फिल हो जाएगा। उसके बाद देखेंगे प्रोसीड विथ क्वालिफिकेशन डिटेल्स का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे क्लिक कर देंगे। अब दोस्तों देखेंगे यहाँ पे आपको कैंडिडेट क्वालिफिकेशन का ऑप्शन मिल जाएगा, यहाँ से स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे देखिए नीचे दिया गया है ग्रेजुएशन का डिटेल देना है, उसके बाद डिप्लोमा इन एलिमेंट्री का देना है और उसके बाद आपका सी टेट का देना है। तो यहाँ पे ऐड न्यू क्वालिफिकेशन का ऑप्शन मिलेगा, सिंपल इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ देखेंगे यहाँ पे क्वालिफिकेशन का ऑप्शन मिलेगा, सिलेक्ट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो ग्रेजुएट को यहाँ पे चूज़ कर लेंगे। ठीक है, चूज़ करने के बाद देखेंगे यहाँ ग्रेजुएट ग्रेजुएशन का नाम, तो यहाँ पे नाम देंगे, ग्रेजुएशन में आप जो भी चीज़ किए हैं तो उसको लिख देंगे। अब दोस्तों यहाँ देखेंगे अपने ग्रेजुएशन का नाम लिख देंगे, पासिंग ईयर यहाँ पे लिखेंगे, किस सन में आप ग्रेजुएशन को पास किए हैं उस सन को लिख देंगे। अब देखेंगे यहाँ पे मार्क ऑब्टेन पूछेगा तो कितना नंबर आप ग्रेजुएशन में पाए थे उसको यहाँ पे आप फिल करेंगे अपने अकॉर्डिंग। ठीक है, अब देखेंगे यहाँ टोटल मार्क दिया है तो कितने पूर्णांक का था आपका ग्रेजुएशन उसको यहाँ पे एंटर कर देंगे। एंटर करने के बाद दोस्तों यहाँ परसेंटेज था या ग्रेड सिस्टम था, सीजीपीए था, जो होगा उसको फिल करेंगे। उसके बाद परसेंटेज को यहाँ पे लिख देंगे। आगे बढ़ेंगे दोस्तों, उसके बाद देखेंगे यहाँ पे सब्जेक्ट का ऑप्शन मिलेगा, सब्जेक्ट कौन कौन सा था आपका ग्रेजुएशन में उस सब्जेक्ट को फिल करेंगे। बोर्ड ऑफ यूनिवर्सिटी, तो अपनी यूनिवर्सिटी का आप यहाँ पे नाम लिख देंगे। ठीक है, इस प्रकार से अपनी यूनिवर्सिटी का नाम लिखेंगे। उसके बाद डिग्री मोड पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे रेगुलर थे आप या प्राइवेट थे तो अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे चूज़ कर लेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे सेव क्वालिफिकेशन के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे सेव करते ही जो है मेरा एक क्वालिफिकेशन यहाँ पे ग्रेजुएशन का यहाँ पे सेव हो गया है, ठीक है। अब यहाँ से स्क्रॉल करेंगे दोस्तों, फिर देखिए यहाँ पे ऐड न्यू क्वालिफिकेशन पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे देखेंगे फिर सेलेक्ट के ऑप्शन में क्लिक करेंगे, डिप्लोमा इन एलिमेंट्री डीएलएड को यहाँ पे सिलेक्ट कर लेंगे। सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देखेंगे क्वालिफिकेशन नेम में यहाँ पे लिख देंगे डीएलएड, ठीक है, डीएलएड को लिख देंगे। उसके बाद देखेंगे यहाँ पे पासिंग ईयर जो है, पासिंग ईयर को फिल करेंगे। जैसे मैंने ग्रेजुएशन में बताया सेम प्रोसेस में देखिए यहाँ भी करना है आपको, लिख देंगे। उसके बाद सेव क्वालिफिकेशन के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। फिर दोस्तों यहाँ पे डीएलएड का जो है डिटेल भरने के बाद, सेव करने के बाद यहाँ पे ऐड न्यू क्वालिफिकेशन पे फिर क्लिक करेंगे। उसके बाद अब देखेंगे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे अपना सीटेट पेपर फर्स्ट को यहाँ पे सिलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। उसके बाद देखेंगे यहाँ पे क्वालिफिकेशन नेम में लिख देंगे, लिखेंगे। उसके बाद पासिंग ईयर जो आपने उसमें किया ग्रेजुएशन में और उसके बाद डीएलएड में फिल किए, उसी प्रकार से यहाँ भी आपको लिख देना होगा पासिंग ईयर, मार्क ऑब्टेन वगैरह, ठीक है। लिखने के बाद जो है यहाँ पे सेव क्वालिफिकेशन पे क्लिक कर देंगे। यहाँ दोस्तों तीनों का अपना जो है डिटेल देने के बाद ग्रेजुएशन का, डीएलएड का और सीटेट का, तब देखेंगे नीचे बढ़ेंगे स्क्रॉल करके तो यहाँ पे proceed to fill ICT details दिया हुआ है, तो सिंपल इस पर आप क्लिक कर देंगे, ठीक है। सिंपल इस पर क्लिक करेंगे। अब देखिए यहाँ पे दिया हुआ है आईसीटी कोर्स में, यानी जो इसमें दिया था कि आपके पास सीसीसी की डिग्री या इसके समकक्ष आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए, तो यहाँ पे आईसीटी कोर्स नेम में लिख देंगे अपने कोर्स का नाम। यदि मान लीजिए आप ट्रिपल सी किए हुए हैं तो ट्रिपल सी को ही लिख दीजिएगा। उसके बाद आईसीटी इंस्टीट्यूट नेम में यहाँ पे किससे आप किए हैं, नाइन से किए हैं या दो एक से किए हैं, तो अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे, ठीक है, लिख दीजिएगा। इस प्रकार से लिख देंगे। उसके बाद ईयर ऑफ पासिंग दिया है तो कब पास किए हैं आप इसको, तो अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे लिखिएगा, ठीक है। ग्रेड आपका कौन सा है, बी है, सी है, डी है, तो अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे लिख दीजिएगा। उसके बाद रिमार्क में हुआ है तो रिमार्क में आप कुछ भी लिख सकते हैं, अन्यथा इसको आप छोड़ भी सकते हैं, यहाँ मैंडेटरी नहीं है, स्टार मार्क नहीं लगा है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे अपडेट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो ये आपका अपडेट हो जाएगा ट्रिपल सी की डिग्री, ठीक है। अब देखिए अपडेट हो जाएगा, यहाँ से कोई गलती किए हैं तो यहाँ पे एडिट करके आप एडिट कर सकते हैं, अन्यथा प्रोसीड विथ डॉक्यूमेंट अपलोड के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब जैसे ही क्लिक करेंगे दोस्तों यहाँ पे देखिए आपको अपलोडिंग का ऑप्शन मिल जाएगा। पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ अपलोड करना है, सिग्नेचर, लेफ्ट थंब इम्प्रेशन। तो यहाँ पे देखिए साइज़ दिया हुआ है, यहाँ पे जो अस्सी के बी से जो है ऊपर का साइज़ नहीं होना चाहिए, जेपीजी और पीएनजी में आपको यहाँ पे अलाउ किया गया है। हाँ, अलाउ फाइल साइज, हाँ ठीक है, पीएनजी में यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे अपलोड करते हैं, उसके बाद आगे का प्रोसेस दिखाते हैं।
यहाँ दोस्तों देखेंगे मैं अपना फ़ोटो सिग्नेचर अपलोड कर दिया हूँ। यहाँ पे जो आपको लेफ्ट हैंड इंप्रेशन लगाना है वो नीला रंग का रहेगा, लेफ्ट हैंड इंप्रेशन जो है आपका अंगूठा जो है। मैं यहाँ पे ब्लैक में दिखाया हूँ, तो मैं फॉर्म को फिल नहीं कर रहा हूँ, बस एक डेमो दिखा रहा हूँ आपको फिल करके, ठीक है। तो आप जो है यहाँ पे नीला वाला जो है थंब लगाइएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ proceed to submit for review का ऑप्शन मिलेगा, सिंपल इस पर आप क्लिक करेंगे। अब देखेंगे यहाँ आपके सामने जो है कुछ ऐसा इंटरफेस दिखेगा, रिव्यू योर ऑनलाइन एप्लीकेशन, यहाँ पे रिव्यू करेंगे क्लिक करके। अब देखेंगे यहाँ पे रिव्यू करने के बाद यहाँ पे आपका जो डिटेल्स था सारी चीज़ें शो करेगा। यहाँ पे आप इसको जो है पढ़ सकते हैं एक बार, सब सही या नहीं। यहाँ दोस्तों रिव्यू करने के बाद आपको यहाँ पे देखिए चेक बॉक्स मिलेगा, चेक बॉक्स पे टिक कर देंगे। हाँ, टिक टिक करने के बाद देखेंगे यहाँ प्रोसीड फॉर अंडरटेकिंग दिया है, तो अंडरटेकिंग के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, पॉपअप आएगा, ओके करेंगे, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे आपको यहाँ पे आपका जो है कि शो करेगा डिटेल्स वगैरह, तो यहाँ पे I agree check box पे टिक करेंगे, ठीक है। अब देखेंगे proceed to submit and final application का ऑप्शन मिलेगा, सिंपल इस पर क्लिक करेंगे, इस प्रकार से पॉपअप आएगा, ओके करेंगे। अब देखेंगे यहाँ पे सक्सेसफुल यहाँ पे हो चुका है। अब देखिए आपको दिखेगा यहाँ पे पेमेंट करने के लिए आपके कैटेगरी वाइज यहाँ पे फीस शो करेगा। तो यहाँ प्रोसीड टू पे के ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे पेमेंट करने के लिए। तो यहाँ पे देखेंगे आपका नाम, पिता का नाम, ये सब शो करेगा, मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी। उसके बाद यहाँ प्रोसीड टू पे के ऑप्शन पे दोबारा से क्लिक करेंगे, ठीक है। अब देखिए पेज लोडिंग लेगा। अब आपके सामने देखिए कई सारे यहाँ पे मेथड मिल जाएगा पेमेंट करने का, जैसे कि नेट बैंकिंग है, डेबिट कार्ड है, यूपीआई है, तो जिससे भी आपको सूटेबल होगा आप कर सकते हैं। यहाँ देखिए क्यूआर कोड का भी ऑप्शन है, यहाँ पे यूपीआई पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे क्यूआर कोड दिख रहा है, क्यूआर कोड के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, प्रोसीड नाउ के ऑप्शन पे क्लिक करके क्यूआर कोड को स्कैन करके आप पेमेंट कर देंगे। देखिए क्यूआर कोड शो कर रहा है ना, इसको स्कैन करेंगे तो आपका पेमेंट सक्सेसफुल हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपका फॉर्म जो है आपको ये रिडायरेक्ट करेगा प्रिंट आउट के लिए, तो प्रिंट आउट ले लीजिएगा और आपका फॉर्म हंड्रेड परसेंट जो है सक्सेसफुल हो जाएगा। तो दोस्तों ये थी प्रोसेस जो कि मैंने मोबाइल से करके दिखाया कि जेबीटी, Chandigarh jbt के फॉर्म को कैसे मोबाइल से फिल करेंगे। तो आशा करूँगा दोस्तों वीडियो समझ में आई होगी तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, साथ में सब्सक्राइब भी कीजिएगा और अपने ज़रूरतमंद दोस्तों में शेयर भी कीजिएगा। जहाँ कहीं कोई समस्या आती है तो हमें कमेंट कीजिए, मैं आपका कमेंट में रिप्लाई कर दूंगा। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद और बाय दोस्तों, थैंक यू फॉर वॉचिंग।